अविश्य में जब जब ऐसा होगा अनुचित किये बिना पुत्र अकारण संकट में आएगा तब तब उसकी माता अपने सम्पूर्ण सामर्थे से उसकी सहायता करेगी क्योंकि मेरे पुत्र हनुमान में कुछ भी अनुचित नहीं किया इसलिए मैं उसकी सहायता अवश्य करूँगी माता आप मेरी चिंता त्याग दीजिए मेरी शक्ती और प्रभू के न्याय परता पर आप विश्वास कीजिए माता प्रभू कहां कुछ अनुचित होने देंगे अवश्य इस युद्ध के पीछे मेरी कोई परिक्षा अत्वा जगत कल्यान का कोई महान उदेश नहीं थो क्योंकि इसमें एक और भोले बाबा है और दूसरी और प्रभू श्री राम का कार्य है हाँ देवी संसार में हनुमान और श्री राम की महिमा को और उजागर करने के लिए अत्य आवश्यक है ये युद्ध हनुमान मुझे बराज़त कर आगे बढ़ेगा तब ही राम राज़य और उसके साथ सर्वत्र धर्म की स्थापना संभव होगी इसलिए रिदे का ठोर कर आपको इस युद्ध से हटना ही होगा हनुमान की माता होने के साथ जगत जन्री भी हो जगत में धर्म के विस्तार के लिए जगत कल्यान के लिए इस युद्ध को होने दीजिए प्रत्यक शुरूप से मैं इस युद्ध में भाग लूँ अथ्वा नहीं किन्तु परोख शुरूप में आप दोनों की शक्ती बन कर मैं पूर्व से ही इस युद्ध में भागिदार थी आपकी आग्या के विरुथ भी नहीं जा सकती में ये युद्ध अपने नेत्रों के समक्ष भी नहीं देख सकती इसलिए मैं अपने नेत्र बंद रखूँगी जब तक ये युद्ध निरनायक ना हो जाए किन्तु कोई ऐसा आनिस्त ना हो जिसे मैं सहना कर पाऊ यही उचित है देवी इसी में जगत का कल्यान नहीं थै प्रभू माता के आशिरवात स्वरूप उनके द्वारा दिये गए इस खड़क के साथ आप से युद्ध करने के लिए मैं प्रस्तुत हूँ इसलिए प्रभू आपको भी कोई और अधिक शक्तिशाली अस्त्र चुनना होगा मुझे ग्यात है पुत्र जैसा मैंने पूर में भी कहा था इस युद्ध में तुम पर कोई दया नहीं करूँगा मैं तुम पर कठोर्तम से कठोर्तम वार करूँगा मैं चंद्रहास प्रभू ने चंद्रहास का आवाम किया है इसका सामना करना तो किसी के वश्मन नहीं प्रूप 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 झाँ झाल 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 माता को दिये गए वचन के अनुसार, प्रभू और हनुमान इस यूद को स्रिष्टी से दूर ले जा रहे हैं, जिससे इस महायूद का किंचित प्रभाव भी स्रिष्टी पर ना पड़े. हनुमान, क्या तुम यूद के लिए पुना प्रस्तुत हो? राम काज की सफलता के लिए मुझे ये युद करना ही होगा प्रभू. दोनों महायूद्धा अपने दिव्यस्त्रों से एक दूसरे पर वार करने के लिए प्रस्तुत हैं. और जब दो मान शक्तियों का एक दूसरे से ठक्राव होता है, तो स्रिष्टी से दूर होने पर भी वो स्रिष्टी के लिए कभी भी संकट का रूप धारट कर सकते हैं. जय श्री राम! इतनी तिव्य गती से आगे बढ़ते हुए महादेव के प्रहर को रोकना असंभव है. मेरा हिदे, इतना वसलित क्यों हो रहा है? रणकपिगंगा धर अकल्पित देव अचंधित स्रिष्टी चिंतित जो देखी न सुनी कभी भाई युथ वही प्रारंब को आई ये गांगा महाबली हनुमत की रुचिकल लीला राम भगत की जै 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 रगुनंदन राम जै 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 महाबली हनुमा प्रथम प्रहार से ही स्रिष्टी कमपित हो उठी तो क्या करहीं आगे क्या होने वाला थे? भुले बाबा की काया तो महा विक्राल रूप धारन करते जा रही है महादेव का ऐसा रूप कदाचित स्रिष्टी में कभी किसी नहीं देखा होगा नजाने क्या होने वाला है महादेव का ये विश्वरूप ये दर्शन अध्भूत भी है और भय उत्पन करने वाला भी नमन हुले बाबा आपके इस विराट दर्शन को संभालो मेरा माद जै श्री राम इस विराट बाबाविव मेरा मेरा भी है झाल झाल, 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 झाल प्रहार तो भोले बाबा बहुत ही भीशन कर रहे हैं कि तु न जाने क्यों मुझे इन प्रहारों में शत्रु भाव का आभास ही नहीं हो रहा है में जाने आज क्या होने वाला है कुट्रे अरुमान जिसका भैथा वही होने की संभावना दिखाई दे रही है देव कैसी रुकेगा ये युद्ध मैं तो स्वेम हद्प्रव हूँ ये सब देख कर हाँ ये क्या आकाश गंगा में पहुंचने ही मेरी कुण्धी देह का आकार एव़ मेरी शक्ती? छिड कैसे होने लगी? नहीं नहीं, मुझे अपनी शक्ति बढ़ानी ही होगी क्लान्थ हो गए पुत्र लो, मैं भी तुमारे कार के समान हो गया अब मुझे अपना युद्ध कौशल दिखाओ युद्ध कौशल तो दिखाओ भोले बाबा किन्तु मैं देख रहा हूँ कि आपके पीछे दूर दिखाई दे रही पृत्वी में कमपन हो रहा है आपके समक्ष कंदुक के आकार के जैसी प्रतीत हो रही है पृत्वी मुझे भी तुमारे पीछे मंगल ग्रह कमपित होते दिखाई दे रहा है युद्ध का परिडाम है ये, किन्तु युद्ध नहीं रुखेगा तुम अपने भगवान के लिए युद्ध कर रहे हो और मैं अपने भक्त के लिए प्रभू मुझे वचन दीजिये कि यदि मेरा राम की सेना से युद्ध हुआ और उसमें मैं परास्थ हुआ हनुमान इसे युद्ध की प्रतियोगिता समझने की भूल ना करो वार करो और दिखाव अपना वास्तविक बल युद्ध का दिखावा करके मुझे निराश मत करना उचित है भोले बाबा युद्ध की कलाएं तो आप ही से सीखी है मैंने अब आपको निराश नहीं करेगा आपका ये शेश्व जै श्री राम दो महाशक्तियों के ये प्रचेंट घात प्रतिघात इसे शीग रही नहीं रोका गया तो असमय ही प्रलाई की स्थित्यूद पन हो जाएगी हाँ ये था तुम्हारा प्रशंस नियवार हनुमान प्रभु की दिव्य खड़क का तूटा हुआ भाग तो प्रित्वी की ओर बढ़ रहा है प्रित्वी पर विनाश मचा देगा ये प्रित्वी को दो भागों में विभक्त कर देगा ये मेरी खड़क का भाग भी मंगल ग्रह की ओर बढ़ रहा है मंगल ग्रह भी नश्ट हो जाएगा संसार के संकट मोचन हनुमान आप क्या करेंगे मंगल ग्रह अधिक दूर नहीं है पहले इन्हें ही बचाता हूँ जय श्री राम मेरी खड़क का भाग तो प्रित्वी के निकट पहुंच गया है मैं अभी इसे हनुमान पुत्र ये दिव्य खड़क महागा तक है तुम इसे नहीं रोक पाओगे प्रतीत होता है कि हनुमान चंद्रहाथ तक नहीं पहुच पाएंगे और यदी पहुच भी कर तो उसे नियंतरिस करना सहच नहीं होगा प्रतीत में अभी कर दो चाहँ पाओगे प्रतीत है प्रतीत कर दो खोवच प्रतीत प्रतीत I will see you next time. हनुमान, पृत्वी लोग और मंगल ग्रहे को संकट से बचाकर तुमने थृष्टी पर उपकार किया है सत्य में ही संकट मोचन हो तुम किल्टु हमारे वीच जो युद्ध होगा वो तुम्हारे युद्ध कोशल के अनुरूप ही होगा अब महादेर किस प्रकार की युद्ध के लिए कह रहे हैं हनुमान, स्वायम को नियंत्रिद करो पुष्ट चंदर हास को तो रोक लिया है हनुमान ने किन्तु यदि हनुमान स्वाम पृथ्वी से ठकराए तो अनर्थ हो जाएगा प्रभू से युद्ध करने चले थे तो भुक तो उसका परिणाम पृथ्वी से ठकरा के टुकले टुकले हो जाओगे हनुमान आश्चर यह है ये वानर तो अद्भुत है भुले बाबा के हाथ में गदा? उठो हनुमान गदा युद्ध सबसे अधिक प्रिया है ने तुमें? गदा युद्ध में तो मुझे परास कर दो अन्यथा राम का जपून रहे जाएगा अश्व बंधी बना रहे जाएगा अश्व में ग्यग्य की अगनी भी ठंडी पड़ जाएगा बोले हनुमत को ललतारी युद्ध कदा से करो गदा धारी मारी कदा भूपर हनुमाना जाकमपन से शिव को प्रनामा मेरी गदा का प्रनाम स्विकार करें गुरुदेव भूले बाबा जब से आप से युद्ध कला का प्रशिक्षन लिया है तब से गदा हो या कोई अन्य अस्त्र हर अस्त्र में दक्षता प्राप्त हो गई है मुझे तो फिर माचरबात से नहीं युद्ध कोशल से इसका प्रमान दो ऐसा ही होगा गुरुदेव अत्यांत भयानक होगा या कदायुद्ध तब साल में दो महायुद्धाओं की गदार टकराएंगे तो स्ष्ष्टी में विच्रन निश्चित है जय श्रीराँ गदाओं की ये भीशन दंकार ये ध्वनी तो कानों को भेद रही है पर ब्रह्मा की शक्ती है शिवशंकार पर हन्वान भी उनी के अंशे इन भ्रह्मशक्तियों की गदाओं के टकराने से भ्रह्मान को भी विचलिट करने वाला भ्रह्मनाद उत्पन हो रहा है आप असाइनिये हो रही है ये ध्वनी स्वामी यो तो अग्र होता जा रहा है जब भी दो महाशक्तिया आपस में टकराती हैं तो महाविनाश होता ही है आज भी ऐसा ही होता दिखाई दे रहा है देवी पार्वती सारा प्रह्मभान कमपित हो रहा है आपका रिदर भी काप रहा होगा माह के रिदर की वथा एक नारी ही जान सकती है देवी आप तो जगत के पालनहार हैं सारी स्रिष्टे विचलित हो रही है कैसे होगा इस युदकार कब होगा ये युदसमार कैसे होगा ये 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 किताव अनुमान क्या मैंने तुम्हें यही शिक्षा दी थी कोई भी परिस्थिती उत्पन हो किन्तु युद्धा के लिए शनवी धान धैर्य और सैयम खोने का आर्थ है पर आजये क्या तुम भी परास्त होना चाते हो हुले बाबा, गुर्देव से पराजय भी मेरे लिए आशिरवाद है किन्तु आज पराजय का अर्थ है मेरे प्रभू के काज में असफलता और राम काज को ये हनुमान कदापी असफल नहीं होने देगा फिर क्यों युद्धे तुम्हारा धान भटक रहा है हनुमान ये युद्ध में ध्यान दे या नहीं पराजय तो इसकी ही होनी है हर हर महादेव पुना एक आगरता खो दी तुमने हनुमान इसलिए अपनी गदाग हो बैठी गुर्देव की संगती हो या विसंगती परिणाम तो कल्यान कारी ही होता है अच्छा ही हुआ अन्यथा गदाओं की टंकार सभी को विचलित कर रही थी सैनिक भी पीडित हो रहे थे धर्म युद्ध में ऐसे बलिदान देने पड़ते हैं हनुमान ऐसी ही पीड़ा एक साधरन सैनिक को युद्धा बनाती हैं तुम्हारे भीतर जो युद्धा है उसे जागरत करो हनुमान और समाप्त कर दो इस युद्ध को अन्यथा मैं समाप्त कर दूँगा इस युद्ध को अनुमान अब भी शक्ती शेश है तो आओ मल युद्ध करो मुझ्ध को युद्ध ये प्रचंद है प्रलाइका शंखनाद है शिबसे शिभाश का युद्ध सर्ब नाशिगे युद्ध सर्ब नाशिगे मुष्ध पहाः प्रमहादेड को अनुमान तो मलियुद के महावीर महादेव के पाउं को अपनी पकड में ले लिया है किशमा सब्सक्राइब ने मीघएब अगल के बन्यान के अकिछाएबẫn सब्सक्राइब है सब्सक्राइब सब्सक्राइब अव्सक्राइब हनुमान, मुझे निराज मत करो पुरहार करो अपनी पूर्ण शक्ती से हनुमान ने महादेव से तो युद्ध सिखा ही है अपने पिता केसरी जी से भी मल्युद का परसिक्षन लिया है हनुमान हो युर्ण लांपे टो इंडार में शिंग रान्यो प्राबड़्च एंडें लाया है युर्ण अजल नेधा है और अजल उन्यों अजल करो प्रभू शमा प्रभू, कहीं आपको आहत तो नहीं कर दिया मैंने ये क्या, श्योजी पर ऐसा भीशन प्रहार हनुमान को नहीं करना चाहिए था ऐसा ये क्या कर दिया हनुमान में यदि महादेव का क्रोज आगरित हो गया और उन्होंने अपना तृत्या नेत्र खोल दिया तो और शिवजी के तृत्या नेत्र खोले का अर्थ है अनुमान के मृत्यों और सुष्णी का महा सफार युद्ध विजय प्राप्ति की भावना से किया जाता है विरोधी चाहे कोई अपना ही क्यों न हो कोई भी प्रहार विफ़य नहीं होना चाहिए झाल